रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel. Assistant Punjab police 16 scale की जो जॉब है उसमें अप्लाई करने की आज आखिरी तारीख है 7 अक्टूबर 2024। इसकी test preparation के हवाले से सेशन हमारा चल रहा है। Lecture नंबर 7 आज हम पढ़ेंगे। Lecture नंबर 7 में हमने तीन टॉपिक्स जो आपके मैथमेटिक्स के हवाले से, जो आपके रेट्स के हवाले से पूछे जाते हैं, उसमें आपके पास सिंपल इंटरेस्ट होता है, कंपाउंड इंटरेस्ट होता है और आपके पास पॉलिसी, इंश्योरेंस पॉलिसी, ठीक है जी, कंपाउंड इंटरेस्ट था ये, ठीक है, ये स्पेलिंग मिस्टेक होगी। तो ये आपके पास ये तीन टॉपिक्स होते हैं जो आपके जो आपके इंटरेस्ट के हवाले से या मार्कअप के हवाले से या इसको टैक्स के हवाले से पूछते हैं, या इसको हम उर्फ़ आम में सूद भी कहते हैं या मुनाफा भी कहते हैं, ठीक है जी। तो इसके हवाले से ये तीन टॉपिक्स आपके होते हैं, तीनों टॉपिक्स के क्वेश्चन वो बार बार पूछता है, इन तीनों में से किसी एक को लाजमी वो टच कर लेता है, ठीक है जी। आमतौर पे पहला और तीसरा ही टच करता है, कंपाउंड इंटरेस्ट को आमतौर पे वो टच नहीं करता, लेकिन कभी कभार कंपाउंड इंटरेस्ट में से भी क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए उसको भी आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है जी। इसको हम सारा पहले कंसेप्ट पढ़ेंगे, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला इसके जो पास पेपर क्वेश्चन है वो डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले जनाब जो आपका कल लेक्चर हुआ था, कल हमने प्रोपोर्शन के हवाले से क्वेश्चन किए थे, बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर था वो भी। उसके हवाले से कुछ बच्चों के मैसेज आए हुए थे कि जनाब हमारे पास जो लेक्चर नंबर, जो क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 9 और क्वेश्चन नंबर 10, ये तीन क्वेश्चन बच्चों से नहीं सॉल्व हो रहे थे। ये मैंने आपको जो प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए थे पिछले आपको मैंने तो करवा दिए थे, लेकिन ये प्रैक्टिस दिए थे तो प्रैक्टिस में ये तीन क्वेश्चन नहीं हुए थे। ये पहले आपको मैं तीन करवा दूं, उसके बाद आज के लेक्चर स्टार्ट करते हैं जी। लेक्चर नंबर, क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। उसमें क्या कहता है जी, if 100 units of material, units of material, material के यूनिट्स, मटेरियल क्या होता है जी, आपका कंस्ट्रक्शन का मटेरियल, वो आपकी ईंटें भी हो सकती हैं, ब्रिक्स हो सकती हैं, या आप उसको सीमेंट के जो तोड़े समझ लें, सीमेंट की बोरियां समझ लें, ठीक है जी। तो सीमेंट बैग समझ लें 100 है, और प्रोजेक्ट आपके जो साइज उसको 500 स्क्वायर मीटर है, मीन्स के आप 500 स्क्वायर मीटर की दीवार को समझ लें कि आप प्लस्तर कर रहे हैं, दीवार को आप प्लस्तर कर रहे हैं या दीवार को आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, ठीक है। उसमें आपके पास 100 बोरी जो है ना सीमेंट की लगती है, ठीक है। With the worker efficiency of 2 units per day, ठीक है जी, और हर रोज के आप 2 बैग यूज करते हैं। वर्कर एफिशिएंसी कहते हैं जी काम करने की रफ्तार को, ठीक है। तो डेली के आप 2 बैग यूज कर लेते हैं। How much material is needed for project size of 800 square metre, आपका 800 स्क्वायर मीटर का आपके पास जो ना आप दीवार 800 की हो गई है, पहले 500 की थी अब 800 की हो गई है, और कहता है जी आप इसका कितना मटेरियल दरकार होगा और वर्कर एफिशिएंसी अब तीन, तीन यूनिट्स पर डे हो गई है। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन बच्चों को इसलिए क्लियर नहीं हुआ कि यहाँ पे एक चक्कर दिया हुआ था उसने, ये आपका पास पेपर क्वेश्चन है, ये भी चक्कर सिर्फ इतना सा है। आप देखें, आप थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करेंगे, अगर आप 500 मीटर की दीवार को बनाने के लिए आपकी 100 बैग लगता है सीमेंट का, तो अ-, अगर आप यही दीवार जो, और आप डेली के 2 बैग यूज करते हैं, अगर आप डेली के तीन बैग यूज करते हैं, मीन्स कि आपकी जो काम की रफ्तार है वो बढ़ गई है, तो फिर भी आपके बोरियां तो उतनी ही लगनी है ना, सीमेंट तो उतना ही लगेगा, सीमेंट की तो आपकी जो ना उसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो सीमेंट की आपकी मिकदार है उसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। काम की रफ्तार का ताल्लुक आपका टाइम के साथ होता है, काम की रफ्तार का ताल्लुक आपका मटेरियल के साथ नहीं होता। तो यहाँ पे जो आपकी वर्कर एफिशिएंसी वाला जो दिया था ये आपका इररेलीवेंट था, ये सिर्फ आपको चक्कर देने के लिए दिया हुआ था, ठीक है। तो वर्कर एफिशिएंसी जो है ना यहाँ पे इररेलीवेंट है, वर्कर एफिशिएंसी से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप 500 मीटर की दीवार को बनाने के लिए 100 बोरियां यूज कर रहे हैं, 800 मीटर को बनाने के लिए कितनी बोरियां यूज करेंगे, सिंपल सा क्वेश्चन है। वर्कर एफिशिएंसी का चाहे रोज के 10 तोड़े लगाएं या 20 तोड़े लगाएं या डेली का एक आप ना बैग यूज करें, तो फिर आपका ना उसमें मटीरियल में फर्क नहीं पड़ेगा, टाइम तो आगे पीछे हो जाएगा कि अगर आप ज़्यादा यूज करेंगे तो जल्दी काम खत्म हो जाएगा, अगर कम यूज करेंगे तो आपका काम लेट खत्म होगा, लेकिन वर्कर एफिशिएंसी से आपका मटीरियल में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो सिंपल आपका क्वेश्चन ये था कि आपके पास पहले आपके पास यूनिट्स थे, यूनिट्स आपके पास लिखने, फिर आपने साइज लिखना था अपने काम का। यूनिट्स पहले आपके पास 100 थे और साइज आपके पास 500 मीटर था, 500 स्क्वायर मीटर था। अब आपका साइज आपके पास 800 हो गया था और यूनिट्स आपके पास एक्स आपने फाइंड करने थे। ये आपका क्वेश्चन था, ये तीर आपके ऊपर को लग गया। अब यहाँ पे आपने देखना था अगर 500 की दीवार है तो आप उसको 100 यूनिट्स लगा रहे हैं, अगर दीवार बड़ी हो जाएगी तो यूनिट्स भी आपके ज़्यादा लगेंगे, तो एक चीज़ बढ़ने से दूसरी चीज़ बढ़ गई है, ठीक है जी, एक चीज़ बढ़ने से दूसरी चीज़ बढ़ गई है, तो ये आपका तनासब रास्त हो गया, डायरेक्ट प्रोपोर्शन हो गया, तीर इसका ऊपर हो गया। सिर्फ सिंपल इसको आपने करना था, एक्स बटा आपके पास वन हंड्रेड इज इक्वल टू आपके पास आ गया आठ सौ बटा पाँच सौ, दो जीरो दो जीरो काट के सौ जीरो आपका ऊपर चला जाएगा। इसको आपने इस तरीके से कर लेना था, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। सौ आपका ऊपर आ जाना था, पाँच एक बार पाँच, बीस पाँच बार सौ, बीस को आठ से मल्टीप्लाई करा एक सौ साठ आ गया, तो अब आपके पास एक सौ साठ यूनिट्स लगने थे। सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है जी। नेक्स्ट देखते हैं जी, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है जी, if a gas pressure, if a gas has pressure of 100 pascal, 100 pascal gas, gas का प्रेशर है, एट टेम्परेचर आपके पास 300 केल्विन है, and the volume of 2 cubic metre है, वॉल्यूम आपके पास 2 क्यूबिक मीटर है, what will be the pressure, pressure आपने फाइंड करना था ऑफ गैस टेम्परेचर आपके पास 40 केल्विन है और आपके वॉल्यूम 3 क्यूबिक मीटर हो गया। अब इसमें आपके पास तीन चीजें यूज हो रही थी, एक आपके पास गैस का प्रेशर यूज हो रहा था, दूसरा आपके पास गैस का टेम्परेचर यूज हो रहा था, तीसरा आपके पास गैस का वॉल्यूम यूज हो रहा था। पहले आपके पास प्रेशर आपके पास 100 पास्कल था, आपके पास टेम्परेचर तीन, तीन, थ्री हंड्रेड केल्विन था और वॉल्यूम आपके पास 2 क्यूबिक मीटर था, ठीक है। और उसके बाद प्रेशर क्या था, what will be the pressure, pressure अब आपने फाइंड करना था और आपके पास जो टेम्परेचर 400 केल्विन हो गया था और आपके पास जो वॉल्यूम था वो two, two, two cubic, two से थ्री हो गया था, टू से अब थ्री हो गया था। अब इसको आपने क्या करना है, सिंपल सा क्वेश्चन था, ये आपके पास ऊपर को तीर गया, ठीक है। अब ये जो साइंस वाले बच्चे हैं ना उनको तो बिल्कुल ये पता होगा, साइंस वाले जो बच्चे हैं ना उनको तो ये जो जनरल गैस इक्वेशन जो हम फिजिक्स में पढ़ते हैं, मैंने आपको पढ़ानी है एवरीडे साइंस में, ठीक है, वो आपके पास होती है P V equal to N R T, P V is equal to N R T, ये आपके पास जनरल गैस इक्वेशन होती है, ठीक है। वहां से आप जो ना इसकी प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर का आपस में ताल्लुक आप देख लेते हैं, ठीक है जी। वैसे अगर आपने उसको उर्फ़ आम में देखना हो, सिंपली आपने देखना हो तो आपने देखें ये आपके पास फॉर एग्जाम्पल जब आप देगची पे कोई चीज़ पका रहे होते हैं ना, आपके पास जो प्रेशर कुकर है, प्रेशर कुकर के ऊपर आप कोई चीज़ पका रहे हैं, ठीक है जी, प्रेशर कुकर के आप कोई चीज़ पका रहे हैं और नीचे आपने उसकी आग जलाई हुई है, ठीक है जी, नीचे इसका फ्लेम है, ठीक है जी, आग जलाई हुई है। आप देखेंगे जैसे जैसे आपके पास आग बढ़ती जाएगी, मीन के टेम्परेचर आपका ज़्यादा होता जाएगा, आपका प्रेशर भी बढ़ता जाएगा। जैसे जैसे आपका टेम्परेचर नीचे आप आग ज़्यादा जलाते जाएंगे तो आपके प्रेशर कुकर के अंदर जो प्रेशर है ना, जो हवा बन रही है वो ज़्यादा होती जाएगी। मीन्स के जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे आपका प्रेशर भी बढ़ता जाएगा। टेम्परेचर और प्रेशर आपस में क्या होते हैं जी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो जैसे कि ये ये टेम्परेचर और ये प्रेशर आपके पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, इसका आपके पास तीर ऊपर को गया, तीर इसका ऊपर को गया। अब दूसरी बात देखें, अब दूसरी बात यह है कि जैसे जैसे आ, आपके पास फॉर एग्जांपल आपके पास ये गुब्बारा है, आपके पास ये क्या है जी, आपके पास कोई कोई आपके पास ये गुब्बारा है, ठीक है जी। आप गुब्बारा देखें, अगर आपके पास आप गुब्बारे के अंदर हवा भर रहे हैं, ठीक है, आपने गुब्बारे के अंदर हवा भर के इसको आपने बस बंद कर दिया, ठीक है। अब ये इतना साइज है गुब्बारे का, अब गुब्बारे को आपने बंद कर दिया हुआ है, ठीक है। अब इसको अगर दबाने की कोशिश करें तो ये दब रहा है, अगर हवा वही रहे, हवा जो आपने भर दिया वही रहे, लेकिन गुब्बारे को आप क्या करें, अपने हाथ से हाथ से उसको ऐसे ऐसे रब करना शुरू कर दें, थोड़ा सा इसको सुकेड़ना शुरू कर दें, मीन के ऊपर से ऐसे इसको इकट्ठा करना शुरू कर दें और गुब्बारा यहाँ से नीचे छोटा सा रह जाए। तो अब आप जो छोटा होगा ना, इसको आप देखेंगे अब इस ये ज़्यादा टाइट हो जाएगा, अब ये ज़्यादा टाइट हो जाएगा। मीन के जब इसका वॉल्यूम ज़्यादा था तो इसका प्रेशर कम था, जब इसका वॉल्यूम ज़्यादा था प्रेशर कम था, जैसे वॉल्यूम हमने कम किया तो प्रेशर इसका ज़्यादा हो गया। मीन्स अब इसको और समझ लें कि जब स्पेस ज़्यादा होती है ना तो बंदे आराम से दूर दूर भी उसमें पूरे आ जाते हैं। जितनी स्पेस ज़्यादा होगी बंदे जो है ना वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो प्रेशर कम होगा। जैसे आप स्पेस कम कर देते हैं तो बंदे अगर वही हैं तो वो बिल्कुल साथ साथ जुड़ के ऐसे उनको खड़ा होना पड़ेगा। मीन्स के प्रेशर जो होता है ना, जैसे आप वॉल्यूम कम करते हैं तो प्रेशर आपका बढ़ जाता है, और जब आप वॉल्यूम ज़्यादा करते हैं तो प्रेशर आपका कम हो जाता है, ठीक है। जो प्रेशर और वॉल्यूम आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, तो ये वॉल्यूम था और ये प्रेशर था, ये आपस में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, आपका जो तीर नीचे को आना था, अब इसको आपने सॉल्व कर लेना था। तीरों के बाद तो आपको बिल्कुल सिंपल मैंने बताया हुआ है कि आपने किस तरह से इसको सॉल्व करना है, तो यहाँ पे हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट आपके पास कौन सा क्वेश्चन था जो आपसे नहीं हो रहा जी। क्वेश्चन नंबर टेन था जी। क्वेश्चन नंबर टेन में भी एक आपके पास मसला क्या था वो मुझे समझ आ गई थी, बच्चों से क्यों नहीं हो रहा था। क्वेश्चन नंबर टेन में थोड़ा सा इसको मैं पहले जी इसको क्लियर कर लूं, ठीक है, ये सारी चीजें क्लियर कर लूं। आप देखें जी, क्वेश्चन नंबर टेन था, if a car travel 240 miles in 4 hours at constant speed, how long it will take to travel 180 miles if the speed is reduced 25 percent. अब देखें सबसे पहले क्या जी, एक तो आपके पास था जी ये डिस्टेंस था, डिस्टेंस इसमें इन्वॉल्व हो रहा था, उसके बाद आपके पास स्पीड इन्वॉल्व हो रही थी, ठीक है, और उसके बाद आपके पास ना टाइम था, उसके बाद आपके पास क्या था, टाइम था। अब 240 माइल वो करती है और टाइम कितनी लेती है, चार घंटे लेती है, ठीक है। फिर वो कहता है अगर 180 माइल करना हो और वो कितना टाइम लेगी, और स्पीड उसने क्या दिया था, स्पीड में उसने चक्कर दिया हुआ था, क्या दिया हुआ था, कहता है जी पहले उसकी कांस्टेंट कोई स्पीड थी, अब उसकी स्पीड 25 परसेंट कम हो गई है। अब इसकी स्पीड कितनी हो गई है जी, 25 परसेंट कम हो गई है। अब उसने एग्जैक्ट सीधी सीधी स्पीड नहीं दी हुई थी कि पहले इसकी स्पीड 200 थी या 400 थी या 300 किलोमीटर पर आवर थी और अब इतनी रह गई है। सिर्फ उसने चक्कर दिया हुआ है कि पहले आपके पास कुछ स्पीड थी, अब 25 परसेंट कम हो गई है। जब परसेंटेज की बात करेगा तो मैंने आपको पहले भी बताया कि आपने 100 को फर्ज करना है। मीन कि अगर उसकी स्पीड पहले 100 थी तो आप उसकी पचहत्तर रह जाएगी, आपने पच्चीस परसेंट कम करनी है ना, पच्चीस परसेंट कम करनी है। पहले उसकी जो भी स्पीड थी अब उसकी पच्चीस परसेंट उससे कम हो गई है, ठीक है। तो ये स्पीड वाला आपके मेरे ख्याल में नहीं आ रहा होगा, तो ये इस तरह से इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास हो जाएगा। ये आपके पास तीर ऊपर को गया, ये तो सिंपल था, ठीक है। अब स्पीड आपका सौ है तो आपके पास चार घंटे टाइम लग रहे हैं, स्पीड कम हो जाएगी तो टाइम आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। ये आपका ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। और उसके बाद डिस्टेंस है, डिस्टेंस जो दो सौ चालीस आपने डिस्टेंस कवर करना है तो चार घंटे में हो रहा है। अगर एक सौ अस्सी किलोमीटर आपका डिस्टेंस होगा तो फिर आपके पास क्या जी टाइम कम लगेगा, ज्यादा डिस्टेंस आपने कवर करना है तो ज्यादा टाइम लगेगा, कम डिस्टेंस करेंगे तो कम टाइम लगेगा। तो ये आपके पास ये भी आपके पास आएगा जी, ये डायरेक्ट प्रोपोर्शनल आ गया, इसका तीर ऊपर को चला गया। अब तीरों के हवाले से आपने इसको सॉल्व कर लेना था। अगर आपने पहला लेक्चर देखा हुआ है कल वाला तो ये आप इजीली इनको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट हम चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। आज का लेक्चर हमारे पास है जी, इसमें आपने इंटरेस्ट वगैरह फाइंड करने होते हैं। इसमें एक तो आपके पास सिंपल इंटरेस्ट है, कंपाउंड इंटरेस्ट है और इंश्योरेंस पॉलिसी है। ये तीन किस्म के आपके क्वेश्चन हैं, बिल्कुल आसान से क्वेश्चन होते हैं। जब इनको मैं प्रैक्टिस नीचे कराऊंगा तो आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले सिंपल इंटरेस्ट का आपने फार्मूला सिर्फ याद कर लेना है। सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला आपने याद करना है जी P R T, P R T, P for principal amount, R for rate, T for आपके पास टाइम पीरियड होता है, टी फॉर टाइम पीरियड होता है। ये सिर्फ आपने सिर्फ यहाँ पे थोड़ा सा आपने स्टोरी को समझने की कोशिश करनी है, जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। सिर्फ सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला है P R T, simple interest का फार्मूला क्या है जी, पी आर टी, बस यही आपने याद कर लिया। अगला क्वेश्चन आपके पास है जी, अब कंपाउंड इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट का फार्मूला आपके पास है P into one plus R over N raise power आपके पास है एन ज़रब डी, ठीक है। इसका सिर्फ फार्मूला आपने याद करना है, सिर्फ फार्मूला आपने याद करना है। ये आपके पास इसका जो फाइनल अमाउंट इसकी क्या है जी, पी इंटू ऊपर क्या था आपके पास था पी जरा पी आर टी सीधा ही था, नीचे है जी P into one plus R over N raise power N T, ठीक है। इसको नीचे मैं करता हूं तो आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी, आप परेशान नहीं होना कि ये फार्मूले कैसे कैसे लिख रहे हैं, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रही, फार्मूले भी आपको आ जाएंगे। और जो इंश्योरेंस पॉलिसी का क्वेश्चन है ना, इसके आता है जी पी इंटू आपके पास है जी R plus policy percent, R pass policy percent. P for principal amount, P से मुराद प्रिंसिपल अमाउंट सारे के सब में आ गई, ठीक है जी। आर फॉर आपके पास रेट होता है और पॉलिसी फॉर पॉलिसी उसने दी होगी, परसेंटेज का मतलब आपको पता होता है। अब ये तीन फार्मूले अगर आपने माइंड में बैठा लिए हैं, अब तीनों फार्मूलाज की एग्जीक्यूशन करते हैं तो अभी आपको इंशाअल्लाह ताला सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब क्या कहता है जी, अब प्रिंसिपल अमाउंट ऑफ पांच हजार डॉलर। अब देखें सिंपल सी बात आ गई, कहता है एक, एक प्रिंसिपल अमाउंट जो है, जो बंदे के पास जो उसने रकम लगाई है पांच हजार रुपये उसकी रकम है, invested at annual interest rate of आठ परसेंट। एनुअल इंटरेस्ट रेट जो था, जो उसको सालाना सूद मिलना था वो आठ परसेंट था। What is the simple interest earned after three years. अब देखें प्रिंसिपल अमाउंट आपके पास पांच हजार आ गई, रेट आपके पास आठ परसेंट आ गया और टाइम आपके पास तीन, तीन साल आ गया। टाइम आपके पास तीन साल आ गया। तो आपको पता है सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला क्या आता है, सिंपल इंटरेस्ट बराबर होता है जी पी आर टी। पी आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट आपके पास पांच हजार है, ठीक है जी, रेट आपके पास आठ परसेंट है, आठ परसेंट आ गया, टाइम आपके पास तीन साल है, तीन आ गया। सिर्फ इस, आप इसको आपने सॉल्व करना है। सॉल्व करेंगे आपके पास आ जाएगा पांच हजार का पांच हजार ही आ गया, ज़रब आठ परसेंट का मतलब होगा आठ बटा सौ आ गया, ज़रब आपके पास तीन आ गया, तीन आ गया। परसेंट का मतलब सौ आपको मैंने बताया हुआ है परसेंटेज के वाले टॉपिक में, लेक्चर नंबर वन में। अब इसको सिर्फ आपने सॉल्व करना है। ये दो जीरो दो जीरो के साथ कट जाएंगे, ऊपर आपके पास पचास ज़रब आठ आपके पास आ, आ गया, पचास ज़रब आठ आपके पास चार चालीस आ गया, चालीस को तीन से मल्टीप्लाई करें आपके पास आंसर आ गया बारह सौ। मीन्स के अगर एक बंदा पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट करता है तीन साल के लिए, आठ परसेंट उसको अगर सूद मिलना है हर साल या मुनाफा मिलना है तो उसको तीन साल के बाद बारह सौ रुपया मिलेगा। तीन साल के बाद उसका जो मुनाफा होगा वो बारह सौ रुपये उसका मुनाफा होगा। ठीक है जी, समझ आ गई है। अगला क्वेश्चन करते हैं। If the simple interest earned on investment is two thousand dollar, जो सिंपल इंटरेस्ट है वो दो हजार डॉलर है, ईयर आपके पास चार हैं और, और जो ना आपके पास है चार सौ अस्सी, मीन के if simple interest earned on investment या प्रिंसिपल अमाउंट आपके पास दो हजार है, टाइम आपके पास चार साल है और इंटरेस्ट जो उसने कमाया है वो चार सौ अस्सी है, सिंपल इंटरेस्ट जो कमाया वो चार सौ अस्सी है। What is the annual interest rate, आप कहते हैं रेट मालूम करो। अब हमारे पास फार्मूला है जी सिंपल इंटरेस्ट का formula S I is equal to P R T, P R T. अब सिंपल इंटरेस्ट उसने खुद दे दिया हुआ है, सिंपल इंटरेस्ट उन्होंने क्या था चार सौ अस्सी डॉलर कमाया है, तो सिंपल इंटरेस्ट आपके पास चार सौ अस्सी आ गया बराबर आपके पास जो प्रिंसिपल अमाउंट है दो हज़ार है, दो हज़ार है ज़रब रेट आपके पास है वो हमने फाइंड करना है, रेट परसेंट का रेट परसेंट ही आ गया और टी आपके पास कितना जी चार साल है, ज़रब आपके पास चार आ गया। इसको अब आपने सॉल्व कर लेना है। सिंपल सी आपके पास क्वेश्चन है, चार सौ अस्सी का चार सौ अस्सी ही आ गया बराबर आपके पास आ गया दो हज़ार ज़रब आपके पास आर परसेंट है, आर के बटा सौ आ गया, परसेंट का मतलब सौ होता है, ज़रब आपके पास क्या है जी चार है, या दो जीरो दो जीरो के साथ कट जाएंगे, ऊपर आपके पास बीस बात किया, बीस को चार से मल्टीप्लाई करें अस्सी बन गया, चार सौ अस्सी बराबर आ गया जी बीस ज़रब आपके पास चार ज़रब आपके पास आ गया जी आर, सॉरी बीस चार पर अस्सी आ गया, अस्सी लिख कर लिया हमने, ठीक है, आर आ गया। अब आर हमने फाइंड करना, आर, आर के इधर, इधर रहने दें, अस्सी को उधर ले जाएं, चार सौ अस्सी बटा आपके पास क्या आ गया जी अस्सी आ गया, चार सौ अस्सी बटा आपके पास क्या आ गया जी, आपके पास क्या आ गया जी अस्सी आ गया, ठीक है जी। अब इसको आप इसको काट दें, ये जीरो जीरो के साथ कट गया, आठ छः बार अड़तालीस, तो आपके पास रेट कितना आ गया, छः परसेंट आ गया। रेट आपके पास क्या आ गया जी, छः परसेंट आ गया। तो यूं आपने सिंपल फार्मूला है पी आर टी, उसमें आपने जब इसको आप इसमें जो सिंपल इंटरेस्ट को अगर आप इसमें इनपुट करते जाएंगे तो आपके क्वेश्चन होते जाएंगे। सिंपली आपके पास क्वेश्चन है, मैंने आपको बताया जी सिंपल इंटरेस्ट बराबर है पी आर टी, सिंपल इंटरेस्ट बराबर है पी आर टी। तो जो चारों में से एक चीज नहीं दी होगी वो आप लिखते हैं, बाकी जो है ना उसको कैलकुलेट कर लें। चारों में से तीन चीजें दी होगी, एक चीज नहीं दी होगी। अगला क्वेश्चन है जी, an amount of पंद्रह सौ is invested at interest rate of six percent annual, calculate the simple interest after two years। देखें ये आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट है, ये आपके पास रेट है और ये आपके पास टाइम है। सिंपल इंटरेस्ट आपने फाइंड करना है, तो सिंपल इंटरेस्ट आपके पास है, simple interest is equal to P R T, simple interest is equal to P R T. तो सिंपल इंटरेस्ट आपके पास क्या आ गया, simple interest is equal to P आपके पास पंद्रह सौ है, ठीक है जी, आर आपके पास छह परसेंट है, छह बटा सौ आ गया, और आपके पास टाइम आपके पास दो साल है, ठीक है जी, दो जीरो दो जीरो के साथ कट गए, ठीक है जी, पंद्रह छह बार नब्बे, नब्बे दो बार एक बार एक, एक, एक सौ अस्सी, तो ये आपके पास कितना आपने इंटरेस्ट कमाया है जी, दो साल के बाद एक सौ अस्सी रुपये आपने कमा लिए हैं। अगला क्वेश्चन है जी, find the compound interest formula on the investment of ten thousand dollar for two years at annual interest rate of five percent compound annually. अब ये जो आपके पास कंपाउंड इंटरेस्ट है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट के हवाले से जस्ट आपसे वो फार्मूला ही पूछता है, इसकी कैलकुलेशन नहीं पूछेगा। आपके से जो कंपाउंड इंटरेस्ट है इसका सिर्फ वो फार्मूला ही आपसे पूछेगा, आपसे इसकी कैलकुलेशन नहीं पूछेगा, कभी भी ppsc में नहीं पूछी गई। इसका फार्मूला सिर्फ आपने याद करना है। इसमें आपके पास ये आपके पास पी है, ये आपके पास टाइम है, ठीक है जी, एनुअल इंटरेस्ट आपके पास आर आपके पास फाइव है, और ये जो लिखा हुआ है ना कंपाउंड एनुअली, ये आपके पास एन होता है। ये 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 समझने वाली सिर्फ इसमें बात है, ये सिर्फ इसमें समझने वाली बात है। जो कंपाउंड एनुअली, अब जो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है ना, ये आपके पास इसमें जो है ना हाफ एनुअली भी हो सकता है, क्वार्टरली भी हो सकता है और एनुअली भी हो सकता है। एनुअल कहते हैं जी सालाना, एन बराबर वन हो गया। अगर वो आपको कहे जी half annually, half annually mean के छह माह के बाद उसको आपने सूद अदा करना है, तो एन आपके पास दो आ जाएगा। अगर वो कहे क्वार्टरली, क्वार्टरली कहते हैं जी साल का चौथा हिस्सा, मीन के हर तीन महीने के बाद आपने उसको इंटरेस्ट देना, तो एन बराबर आपके पास चार आ जाता है। एन आपके पास क्या आ जाता है जी, चार आ जाता है। तो सिर्फ एन यहाँ पे आपने यहां से यही देखना होता है कि वो कंपाउंड एनुअली कह रहा है, क्वार्टरली कह रहा है जी, सेमी एनुअली कह रहा है, क्या कह रहा है, ठीक है जी, समझ आ गई है जी। तो अगर एनुअली कहता है तो एन आपके पास वन आ जाता है। तो फार्मूला आपके पास है जी P into one plus R over N raise power N ज़रब टी। सिर्फ इसमें हमने फार्मूले की कीमत पुट करनी है। पी आपके पास आ गया जी, आपके पास टेन थाउजेंड आ गया, और वन प्लस आर आपके पास कितना है जी, आर आपके पास फाइव परसेंट है, फाइव बटा आपके पास कितना है जी, फाइव परसेंट बटा आपके पास एन यहाँ पे एनुअली आ रहा है, एन आपके पास वन आ गया बटा वन, अब फाइव परसेंट इंटू और रेज पावर एन आपके पास वन है, टी आपके पास टू है, तो दो ज़रब टू आपके पास टू आ गया।
दो ज़रा वन आपके पास टू आ गया, ठीक है जी। आप फाइव परसेंट का मतलब फाइव परसेंट बटा परसेंट खत्म करके बटा सौ लगा लें, ठीक है। तो ये आपके पास क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो ये आपके पास आ गया जी टेन थाउजेंड बाहर आ गया into one plus five five और हंड्रेड आपके पास वन नंबर बीस आ गया और रेज पावर टू आ गया। इसको आप सॉल्व कर लें, सिर्फ अंदर आपने क्या करना है, बीस आपने एलसीएम लेना है, तो बीस एक बार बीस और एक आप ऊपर आ गया इक्कीस बटा बीस, एक दस हज़ार बाहर आ गया, ऊपर आपके पास दो आ गया। सिर्फ ये क्वेश्चन है कि इसमें जो कंपाउंड इंटरेस्ट वाला होता है वो सिर्फ आपसे उसका फार्मूला ही पूछेगा, मीन के फार्मूले में कीमतें पुट करनी सिखाएगा आपसे, सिर्फ आपसे पूछेगा कि आपने कीमतें पुट करनी है। तो इसका फार्मूला आपने याद करना है। जैसे वो पी था ना, पी तो पी आ गया, आर सिर्फ आपने लिखना है one plus R over N, R की जगह क्या लिखना है one over R plus R over N, one plus R over N, और टी जो है ना साथ नहीं लिखना बल्कि ऊपर लिख लेना, उसके साथ एन भी लगा देना, एन टी आ जाएगा, ठीक है जी। जैसे आपका फार्मूला था ना P R T, P R T formula था ना सिंपल इंटरेस्ट का, तो अगर आप इसको सिंपल इंटरेस्ट को कंपाउंड इंटरेस्ट में लेके जा रहे हैं तो पी तो पी रहेगा, आर को सिर्फ आप क्या करेंगे, आर को हम क्या करेंगे one plus R over N कर देंगे और टी में भी एन के साथ आप टी टी लगा देंगे। मीन के आर में भी एन का इजाफा करना है और टी में भी आपने एन का इजाफा कर देना, सिर्फ इतनी सी बात है। और इसमें आपने कीमतें पुट कर देनी है, सिर्फ आपसे कंपाउंड इंटरेस्ट का फार्मूला ही पूछेगा और कुछ भी आपसे वो नहीं पूछेगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है जी, अगला क्वेश्चन है जी, If sum of eight thousand is invested at interest rate of 4% per annum compound annually, compound annually जब आ जाए तो आपके पास n is equal to one आ गया, ये आपके पास रेट आ गया, ये आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट आ गया और टी आपके पास तीन साल आ गया। सिर्फ कीमतें पुट करनी है तो आपके पास पी आपके पास आठ हज़ार है, पी आपके पास आठ हज़ार है, वन प्लस आर आपके पास चार परसेंट है, चार बटा सौ आ गया, ठीक है जी, और बटा एन आपके पास वन आ गया, सौ ज़रब वन आ गया, ऊपर आपके पास एन ज़रब टी लगाना है, टी आपके पास तीन है तो, तो, तो एन आपके पास वन है, तीन एक बार तीन ही आ जाएगा। सिर्फ यहाँ तक आपसे वो कीमतें ही पुट करवाएगा, ठीक है। अगर थोड़ा सा आगे भी लेके जाता है तो आठ हज़ार का बाहर आठ हज़ार ही आ जाएगा, अंदर आपने क्या करना है चार एक बार चार पच्चीस, चार बार सौ, तो अंदर आपने क्या करना है वन ओवर वन ओवर पच्चीस आ गया, वन प्लस वन ओवर पच्चीस, ऊपर आपके पास आ गया तीन। अब इससे आगे भी जाता है तो आपने पच्चीस का एलसीएम लेके पच्चीस और ऊपर आ गया पच्चीस जमा एक छः, छब्बीस बटा पच्चीस आ जाएगा, तो यहाँ तक ही रहेगा। इससे आगे वो कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चन नहीं पूछता, ठीक है जी। मुझे उम्मीद है कि आप ये कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चन कर लेंगे, अगर ना आए तो मुझे बताइएगा, इंशाल्लाह मैं आपको दोबारा भी करवा दूंगा। अगले क्वेश्चन है जी, a car insurance policy has a sum insured of fifty thousand, पचास हजार की उसने इंश्योरेंस पॉलिसी ली है जी, प्रीमियम रेट उसका तीन परसेंट है and policy rate zero point two five percent है, ठीक है जी। इसकी आपने आपने क्या करना है जी, इसका ना उसके ना आपने प्रीमियम निकालना है, इसका आपने प्रीमियम निकालना होता है। तो ये याद रखिएगा, प्रीमियम का फार्मूला मैंने आपको बताया था, प्रीमियम का फार्मूला आपके पास है जी पी, पी का मतलब है प्रिंसिपल अमाउंट, ये आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट पचास हजार है, इन टू।
आपके पास rate plus policy, rate plus policy percent, rate plus policy percent. तो पी आपके पास कितना है जी, पचास हज़ार है, पचास हज़ार ज़रब आर, रेट आपके पास कितना है जी, रेट आपके पास तीन परसेंट है, तीन जमा पॉलिसी कितनी है जी, जीरो इशारिया पच्चीस है, जीरो इशारिया पच्चीस तो आपके पास बाहर क्या आ गया जी परसेंट, साथ साथ ही परसेंट लगाएं थी फिर भी ठीक है, अगर कॉमन लेके परसेंट बाहर भी लगा देते हैं फिर भी ठीक है, ठीक है जी। तो ये आपके पास क्या आ गया जी, पचास हज़ार बाहर आ गया, तीन इशारिया तीन, तीन जमा दो जीरो इशारिया पच्चीस आपके पास आ गया तीन इशारिया पच्चीस। ये मैंने आपको डेसिमल वाले जमा तफरीक ज़रब तकसीम सिखा दिया दूसरे लेक्चर में या तीसरे लेक्चर में, ठीक है जी। और परसेंट का मतलब क्या होता है जी, बटा सौ, परसेंट का मतलब क्या होता है जी, बटा सौ। अब इसको आपने सॉल्व करना था, ये दो जीरो दो जीरो के साथ कट गए, दो जीरो जीरो के साथ कट गए। अब ये जो इशारे इसको भी खत्म करें तो नीचे आपके पास सौ आ जाएगा, ये दो जीरो फिर दो जीरो के साथ कट गए तो आपके पास तीन सौ पच्चीस ज़ीरो पाँच आ गया, तीन सौ पच्चीस को पाँच से मल्टीप्लाई कर लें आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आपके पास जो पॉलिसी वाला होता है इसमें दो आपके पास होती है, एक रेट होता है और एक आपके पास पॉलिसी रेट होता है, ठीक है जी। रेट और पॉलिसी दोनों को ऐड करके उसका परसेंटेज निकाल के तो अपनी अमाउंट के साथ मल्टीप्लाई करें आपका आंसर आ जाएगा। ये सबसे आसान क्वेश्चन होता है। उसके बाद जी a health insurance plan offer sum insured, आपके पास ये जो आपके दो लाख है, प्रीमियम रेट आपके पास टू परसेंट है और पॉलिसी रेट आपके जीरो पॉइंट वन परसेंट है। तो सिंपल सी बात है, प्रीमियम आपके पास क्या आ गया जी, दो लाख आप बाहर लिखें, दो लाख आप बाहर लिखें और अंदर आपके पास क्या जी, रेट आपके पास टू है और आपके पास पॉलिसी रेट प्लस जीरो पॉइंट वन है, बाहर आपके परसेंटेज लगा दें तो आपके पास आ गया जी दो लाख बाहर आ गया और टू पॉइंट वन आ गया। टू पॉइंट वन परसेंट का मतलब होता है बटा सौ होता है, अशारिया खत्म करके नीचे फिर दस लगाएं, तीन जीरो तीन जीरो से कट जाएंगे, बाहर आपके पास दो हज़ार रह गया, ठीक है जी। दो हज़ार को आप टू पॉइंट वन से मल्टी, इक्कीस से मल्टीप्लाई करें आपका आंसर आ जाएगा। ये बिल्कुल आसान से क्वेश्चन होते हैं, सिर्फ आपने सिंपली मल्टीप्लीकेशन ही करनी होती है। अगला क्वेश्चन कहता है जी what is the interest on investment पाँच हज़ार three year at annual interest rate six percent. ये, ये तो आसान सा क्वेश्चन है, पहले भी करवा दिया है। ये आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट होगी, ये आपके पास टाइम आ गया और ये आपके पास रेट आ गया, ठीक है जी। तो पी आर टी आप लगा के इसका फार्मूला, इसका आंसर निकाल दें। अगला क्वेश्चन देखते हैं जी। अगला क्वेश्चन है जी the interest on investment of तीन हज़ार for two years at annual interest rate eight percent is. फिर वही बात, ये, ये प्रिंसिपल अमाउंट है कि ये टाइम आ गया, ये आपके पास रेट आ गया, तो पी आर टी आप लगा दें। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज कहाँ पे होंगे, आर की जगह सिर्फ वो आठ परसेंट लगा देते हैं, आठ लगाते हैं, आठ परसेंट नहीं लगाते। तो रेट की जगह हमेशा आपने आठ परसेंट लगाना है, आठ सिर्फ अकेला नहीं लगाना, बटा सौ भी साथ इसके आएगा। प्रिंसिपल अमाउंट पाँच हज़ार है, ये पी आ गया, रेट आपके पास आप, आप टेन परसेंट आ गया, टाइम आपके पास कितना आ गया जी, आपके पास तीन साल आ गया। तो सिंपल इंटरेस्ट निकालना, पी आर टी फार्मूला लगा दें। प्रिंसिपल अमाउंट पाँच हज़ार पी आ गई जी आपके पास, रेट आपके पास टेन आ गया जी, और आपके पास है जी after how many years T आपने फाइंड करना है, और आपके पास जो अमाउंट will become पैंसठ सौ। अब इसको थोड़ा सा समझ लें, कहता जी आपके पास जो अमाउंट है ना, पहले अमाउंट आपके पास पाँच हज़ार है, ठीक है। अब रेट आपके पास कितना है जी, रेट आपके पास टेन परसेंट है, रेट आपके पास टेन परसेंट है। कहता है after how many years, time आपके पास निकालना है, कितने टाइम साल के बाद क्या होगा जी, ये जो अमाउंट पैंसठ सौ बन जाएगी। अब अमाउंट पहले पाँच हज़ार थी, अब पैंसठ सौ बन गया, इसका मतलब है आपके पास सिंपल इंटरेस्ट जो मिला है आपको पंद्रह सौ मिला है।
पहले पाँच हज़ार थी ना, पैंसठ सौ बन गई है ना, अब कितना सूद मिला है, पंद्रह सौ मिला है, तो यहाँ से सिंपल इंटरेस्ट आपने पंद्रह सौ निकाल लेना है। निकाल के तो फार्मूला पुट कर दें, S I is equal to P R T, S I is equal to P R T. तो एस आई आपके पास पंद्रह सौ है, पी आपके पास पाँच हज़ार है, आर आपके पास टेन बटा सौ है और टी आपने निकालना है। तो ये टेन, टेन बटा सौ से आप क्या करेंगे, इसको पाँच हज़ार के तीनों जीरो यहाँ से कट जाएंगे, ठीक है जी, दस पाँच के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, पचास के साथ दो जीरो कटेंगे, ठीक है, इसको आपने सिर्फ सिंप्लीफाई करना है, आपका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन होते हैं ये, बिल्कुल मुश्किल नहीं होते हैं। अगर आप इसको समझ के करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये सारे क्वेश्चन आपके इजीली हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है जी, if the find the rate of interest at which amount चार हज़ार है, ये आपके पास विल बिकम बावन सौ, मीन के आपके पास प्रिंसिपल अमाउंट आपके पास चार हज़ार है और ये आप कहता है बावन सौ बन जाएगी, मीन के आपके पास जो इंटरेस्ट मिला है वो आपको बारह सौ रुपया मिलेगा, जो आपको मुनाफा मिलना है, जो आपको सूद मिलना है वो बारह सौ मिलना है, और टाइम आपके पास तीन साल है, ठीक है जी। तो आप आपने क्या निकालना है जी, आपने क्या करना है जी, आपने रेट निकालना है, रेट आपने निकालना है, फाइंड द रेट, रेट आपने निकालना है। तो फिर simple interest is equal to P R T formula लगाएं। सिंपल इंटरेस्ट आपके पास बारह सौ है आप, आप, और आपके जो अमाउंट है आपके पास चार हज़ार है, ठीक है जी, और रेट आपने निकालना है, आर परसेंट वैसे का वैसे आ जाएगा, और टी आपके पास तीन साल है, ठीक है जी। आप बारह सौ इज इक्वल टू चार हज़ार ज़रब आपके पास आर बटा सौ आ गया, रेट का आपने परसेंट का बटा सौ लगाना है, ज़रब आपके पास आ गया तीन, ये दो जीरो दो जीरो से कट गए, ये आपके पास चालीस बच गया, चालीस को तीन से मल्टीप्लाई करें एक सौ बीस आ गया, एक सौ बीस इधर आके आप, आप डिवाइड कर देंगे तो एक सौ बीस कट गया, और आपके पास क्या बन गया, दस बच गया, ठीक है जी, समझ आ गई है। तो ये दस परसेंट इसका इंटरेस्ट रेट था। मुझे उम्मीद है कि आप ये तीनों टाइप्स जो आपकी हैं, जो interest, simple interest, compound interest और इंश्योरेंस पॉलिसी आप कर लेंगे। अब आपके लिए काम क्या होगा जो आपने प्रैक्टिस करनी है, मैं इंशाल्लाह आपको दो हज़ार चौबीस के, दो हज़ार चौबीस के आपको पास्ट पेपर्स मैथमेटिक्स के, सिर्फ सिर्फ मैथमेटिक्स के दो हज़ार चौबीस के पास्ट पेपर्स मैं शेयर करूंगा व्हाट्सएप ग्रुप में। आपने उन तमाम जो, जो आपके दो हज़ार चौबीस के जितने भी पास्ट पेपर्स हैं मैथमेटिक्स के, उसमें से आपने सर्च करना है कि सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट और पॉलिसी वाले कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं, और आपने उनको सॉल्व करने की कोशिश करनी है। तो आपको पता चल जाएगा कि आप ये तीनों टॉपिक्स आपके क्लियर हो गए हैं कि नहीं, ताकि आपको एग्जैक्ट जो स्टेटमेंट्स हैं दो हज़ार चौबीस में वो यूज़ कर रहा है ppsc वाला, वो भी आपकी नज़रों से गुजर जाएं। तो मैं आपको दो हज़ार चौबीस वाले सारे जो पास जो मैथमेटिक्स के पास पेपर्स हैं वो आपको इंशाअल्लाह ताला आपके व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।